प्रताबगड के बाद अब सुल्तानपूर में दबंगों ने पत्रकार को जान से मानने की धंकी दी है धंकी के बाद से पत्रकार और उसका पूरा परिवार काफी सहमा हुआ है पत्रकार को डर है कि कहीं प्रताबगड में हुई हत्या की तरह उसके साथ भी कोई बार्दात नहों जाए नमस्कार मैं हूँ खुशुपान्य और आप देख रहे हैं नियू स्टैमनेशन की खासकबर हम कुछ बताए इससे पहले आप इस वीडियो को देखिए कब से तहार यहर होईगी अच्छा ही बताओ जिया इस पूरी जमीन का है पूरी आबादी इस पूरी आबादी आदे नेड़ा माताजी के कहना है कि यहां गंदी के दिप्याटा आदिया नहीं है इनका इन खुदे हरा विक रहना यहां तो वाइकों का छवलते इनके राप जोन हम छवाई जोन रखे उपरा रहे हैं तोरे मुहरव्दू तरगमाटी गिरवाजेव यह देखिए इस तरीके बात करे दा सब्सक्राइब यहां नूटीस होगा आधा वाटे कहँए तोर तरीका तोर कहणी दार दिया रहे हैं अब मिया पतरकारी अम्यों प्रेकारी यह देखिये यह जब तक सांती बनाए है दर्यों तक यह तक जाना, इनका तरीका है. जब तर सांती बनी वेहा बस वहीं कि इंदियार रहा आज तू अंति में चल दी हां, जूट के नाओ कितना दिन चले उका तू खुद जान ले, तो हार जूट के पार दिन चले, उरीकार का वहली जुट से प्रागर ये, आपके सामने मारने तक धमकी देघा, देखा आपने क इस तरह से ये शक साफ तोर पर पत्रकार को गालिया देते हुए जान से मारने की धंकी दे रहा है। वो तो कहिए कि धंकी भरा विडियो मौजूद है वरना शायद लोग मारने से भी इनकार ही कर देते हैं। तरह सली माबना सल्तानपूर में जैसिंपूर विकासखंट के हरहर पूर काउं का है जहां रहने वाले आलोग दूबे प्रिंट मीडिया के फुराने पत्रकार है। पत्रकार आलोग भूबे का आरोफ है कि उनके पडोसी दबंग वंश्राज दूवे और उनके दो बेटे रमेश और अभिशेक उनकी जमीन पर कबजा करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ बक पहले दोनों के बीच विवाद हुआ था जिसके बाद से संपत्री का विवाद कोट में विचारा धीन है। बावजू जिसके दबंग जगड़े पर अमादा है। पिरित पत्रकार के मारे तो कुछ दिनों पहले ही उनुन अपने जमीन पर एक छप पर रखा था जिसे दबंगों ने उखार कर फेक दिया। पत्रकार ने जब विरोध किया तो दबंग मार पीच पर आमादा हो गया। कब से तो हार यहार होईगी। देख रहा है किस तरीके धंकी दे रहे है। धंकी उंकी ना ने पत्रकारी खुझ आए। बस जब तक सांती बना यही तरह तक जाना। इनका तरीका है। जब तक सांती बनी विया बस वही किंदियार रहा। आज तू अंतीम चाल आपन चल दिया। जूट के नाओ कितना दिन चले उका तू खुझ जान ले। तो हर जूट के पान दिन चले। उरिकार का वह लिए। आपके सामने मारने तक तक धंकी दे रहा। पत्रकार आलोग दूबे के मुताबे के पडोसी दबंग रोजाना उसे धंकी दे रहे हैं जिससे पत्रकार और उनका परिवाद खौफ सता है। इस वक्त पत्रकार को अपनी जान की फिक्र सता रही है। आपको बता दे कि अभी कुछ दिन पहले ही प्रताबगर में दबंगों ने एक पत्रकार को जान से मार दिया था। लहाजा सुल्तानपूर में रहने वाले पत्रकार आलोग दुवे को भी ये डर है कि दबंग उनके साथ भी कहीं इसी तरह की कोई वारदात को अंजाम न दे दे। आपको हमारी खबर कैसे लगी कॉमें सेक्शन में सरूर बताएं। अगर आपे खबर फेस्बूक आदे तो से लाइक और फॉर करें। और अगर आपे यूटूब पर देखरों तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें। नमस्कार।